हेलो फ्रेंड्स कैसे हैं आप सब वेलकम बेक टू मैं चेनल और आज फिर से मैं नया व्लोग लेके आ चुका हूँ आपके लिए आज मैं जा रहा हूँ एक वाटरफॉल जो की बर्गर डिस्टिक में है करीब संबलपूर से 100 किलोमेटर दूर होगा और मैं अभी 80 किलोमेटर से ट्रावल कर चुका हूँ दस बजे निकला था अभी 11.45 हो रहा है और यह वाटरफॉल का नाम है बारा बखरा वाटरफॉल और इसका कुछ हिस्टोरिकल भेल्यू भी है उडिसा के लिए कहा जाता है कि यह वाटरफॉल में कुछ केव्स हैं जिसमें जो हमारे फ्रीडम अधर थे वीर सुरेंद्रस आये वह वहां पर छुपके ब्रीटी सर्ष के साथ लड़ाई करते थे तो आईए चलते हैं और देखते हैं कैसा है वह वाटरफॉल और मिलते हैं वाटरफॉल के पास तो फ्रेंद्स मैं अभी कि जो वाटरफॉल जाना है उसके जो एंट्रांस है उसके पास मैं आ चुका हूँ और यहां पर साइन बोड भी लगा हुआ है बारा बखरा तीर्थस थाल है जरना और गुमफा मतलब बारा बखरा एक तीर्थस थाल है और वहां पर एक जरना भी है और गुमफा भी है और वह 15 किलोमेटर यहां से दिखा रहा है तो मैं भी आपको दिखाता हूँ वह साइन बोड और उसके बाद फिर आगे यहां पर लिखावाया है देवरीगट और चिकली डेवरीगट 17 किलोमेटर है हमको डेवरीगट तक जाना नहीं है और आगे एक साइन बोड़ है यहां पर देखे हम यह राइट हर में जाना रस्ता है यहां पर लिखावाया है दिखिए पुखी ग्राम गोविंदपूर घिराकुद नोका बिहार 27 किलोमेटर बीर सुरेंद्र सायस मारकी 12 वखरा तीरस्थड़ी जर्ना और गुंफा 15 किलोमेटर तो हमें अभी जाना है 12 वखरा तो हमारे लिए अभी डिस्टैंस है 15 किलोमेटर तो आएए चलते हैं आगे बढ़ते हैं और यह बात मैं बताना चाहूंगा बर्गर से जब हम आते हैं तो हमको इस तरब से आना पड़ेगा यहां पे एक रेलवे फाटक भी है वो रेलवे फाटक क्रस करते ही आपको फ्रॉंट में ही आपको यह साइन बोड दिखाई देगा यह साइन बोड देखने के बाद आप राइट टन ले लिजे और आगे बढ़ते रहिए तो फ्रेंड्स और कुछ दूर बचा है वाटर फॉल रास्ते में मेरे को तीन भाई मिले हैं जो अभी नया नया व्लोगिंग कर रहे हैं तो कैंडली उनका भी चैनल आप सब्स्क्रा अच्छे वीडियो बनाते हैं और इतना अच्छा वीडियो बनाते है कि उनका क्या ही पता अब का हर वीडियो आपको देखना ही अच्छा लगे है तो उसका नाम चाहिए और भाया आया है संभलपूर से तो उनका चैनल है एस्प्लोरर रही है तो भाया का चैनल सुप्प्राइब कीजिए और उनका वीडियो लाइक कीजिए और बहुत सारा प्यार दीजिए भाया को तेंक यू थैंक यू थैंक यू अल अप्यों देखें कैसे उसलते रहे हैं यहां यहां पूसी से आपको तील दन पादे रहें वीडियो पाद दखते रहें वाच कीजिए थीक है आगे बढ़ते हैं वाटर्पाल की तरफ तो गाइस अभी और सिर्फ चार किलो मेंटर बाकी है यहां पर एक टर्निंग लेना है तो मैं इसलिए रुका हूं और यहां पर टर्निंग के सामने ही लिखा हुआ है साइन भोड लगा हुए थो वह साइन बडा मैं आपको दिखा देता हूँ जैसे हैं आपको बाद में जभ आप कभी आएंगी यहां पर तो आपको कोई दिक्कत मौं होतो कि आपको दिखाता हूं वह साइन बोर। मैं अभी इस तरफ से आया और सामने ही यहां पर लिखा हुआ है करला बारवखरा को रास्ता इसका मतलब बारवखरा वाटरफॉल का रास्ता इस तरफ है राइट साइड में जाना पड़ेगा हमको और यहां पर और एक साइन बोड है जहां पर लिखा हुआ है बारवखरा त चलते हैं और आगे बढ़ते हैं तो फ्रेंड्स फानली मैं वाटरफॉल के पास पहुंच चुका हूं यहां का जो नजारा मेरे को दीखा है बहुत ही एक्स्ट्रा ओडिनेरी नजारा है क्योंकि जंगल मैं पहली बार ट्राफिक जाम होते हुए देख रहा हूं क्योंकि आज संडे है और यहाँ पर काफी जादा भीड़े घाई बहुत ही जादा भीड़ और मैं आपको दिखाना चाहूँगा कितना भीड यह अब मेरे पीछे देख सकते हैं कितना सारत Bikes है Cars है अब बीड भीड है जैसे कि कोई फेस्टिवल चल रहा हो तो आएए चलते हैं और वाटर फॉल का मजा लेते हैं तो यह है एंट्री पॉंट जहां से ऐसा कुछ डेरिकेट बनाया गया है बांस से और वाटर फॉल तो यह रास्ता बनाया गया है और यहां से कुछ ऐसा है, यहां का भ्यूप सायद हमको 500 से 600 मीटर ट्रेकिंग करके जाना पड़ेगा मैं जब पहली बार आया था, तब यह सब कुछ नहीं था, कुछ बनाया नहीं गया था रास्ता भी नहीं था, हमको यह डारेक्ट पहाड से यह जो पहाड दिखाई दे रहा है, यह पहाड से हमको डारेक्ट चड़के जाना पड़ता था और अभी तो गौर्मेंट ने कुछ काफी अच्छा फैसिलिटेट किया है, टूरिस्ट लोगों के लिए, रास्ता बना के, और काफी खुबसूरत भी होया है, यहां से देखे, चारो तरफ पहाड ही पहाड है, लेकिन यह पहाड में ज्यादा पेड़ पौदे नहीं है, ठ बड़ा टकलू किसम का पहाड है, यह जो जंगल है, यह देवरीगड वाइड लाइफ सेंचुरी के अंदर आता है, तो गाइस, पेस है आपके सामने, बारव अखरा वाटरफॉल, कासी खुबसूरत ना जारा है, लेकिन काती ज्यादा भीड भीड ही है, लेकिन काती ज्या आप एक साथ दो पॉल्क ही है, एक तो यह उपर है, और दूसरा यह निशे गिर रहा है, और यह है गाइस, दूसरा पॉल्क, यह काफी निशे तक रहा है, इसका हाइट मेरे इसाफ से डाइसो से तीन सो फूट होगा, मैंने चाहँ, और पॉल्क, आप वे खुट होगा, इसका है, तो बाहतो है, तो प्रेंड, वाटर फॉल्क आपको कैसा लगा, कमेंट में जरूर बताईएगा, और मेरे पीशे का आप मैं जारा देख सकता है कैसा है सायद वोएस क्लियरली आप आए क्योंकि वाटरफॉल का साउंड बहुत जाड़ा स्टेज है उमेद करता हूँ मेरा वोएस आपको मिलता होगा तो आपने देखा कैसा भीड़ा यहां पर वाटरफॉल के पास तो यहां पर थोड़ा ब्लॉगिंग करने में दिक्कत हो रहा है पूपर जानी कि और वाटर फाल की उपर से आपको ज्यु थोड़ा दीखांगा कैसा है मैं इस लिए हमेशा प्लान करता हूं विक डेज में जैसे कि फ्राइडे, सटाटे, हस्दे जहां पे भीड कम रहता है लेकिन कल मैं आ नहीं पाया कुछ पर्सनल प्रॉल्लम की वज़ा से तो संडे चूज किया और संडे मैं आज ब्लॉगिंग करने का मज़ा नहीं आ रहा है सच बताओं तो मज़ा नहीं आता है लोग बहुत ज़्यादा है जो पीस मिलना चाहिए वो पीस नहीं मिल रहा है यहां पे और मैं उपर पहुंच चुका हूँ और यहां से मैं आपको व्यू दिखाऊंगा कैसा है आप भी देखे यह बारबाख्रा वाटर पॉल यह बारबाख्रा का पास्ट पॉल है और वो है सेकेंड पॉल है और नीचे लोग कैसे नहा रहा है और मैं जहां नीचे के आथा वहीं पर एक केप भी है जो लोगों से भरा परा था तो मैं उसका वीडियो बना नहीं पाया मैं अभी जहां खड़ा हूँ इसके नीचे ही केव है यहां पर पानी यहां से आ रहा है दर भी लोग नहां रहे हैं आए थोड़ा अंदर चलते हैं जंगल के अंदर चलते हैं एक्स्प्लोर करते हैं कुछ नया जगह फ्रेंड्स वाटरफॉल तो बहुत अच्छा है लेकिन मुझे आज यह ब्लॉक बनाने के लिए मन नहीं लग रहा है क्योंकि इतना भीड है इतना भीड है जहां भी जाओ तो वहां पे लोग पिकनिक मना रहे हैं गंदगी फैला रखें चारो तरफ जो यहां का जो ब्यूटी है उसको खतम कर दिया है लोगोंने दिखाने के लिए मन नहीं लग रहा है क्या दिखाऊं आपको वो केप्स गया केप्स में घीड भरा पड़ा है लोग फोटो मैं आपको चारो तरफ का थोड़ा भीव दिखा देता हूं कैसा है यह है बारा बखरा वाटर फॉल जो की अमभावना विलेज डेवरीगर्ड वाईलाइब सेंचुरी के अंदर है काफी खुबसुरत भीव है और मैं यहां पे एक बार फिर से आना चाहूंगा क्योंकि यह भीड भाड में मैं आपको सही से यहां का नजारा दिखानी पा रहा हूं इतना भीड है कि लोग धक्का देके आगे निकल जा रहे हैं क्या बता हूं अभी मैं ट्रेकिंग करते हुए वाटर फॉल से उपर की तरफ बढ़ रहा हूं और देखते हैं उपर की तर अब हमको और क्या देखने को मिलता है आई होप कुछ अच्छा देखने को मिले दोस्तों उपर थोड़ा उपर मैं आया है वाटर फॉल से तो जो नजारा मेरे को दिखा है बहुत ही खुबसूरत नजारा है मैं आपको भी दिखाना चाहूंगा यहां पे तो फुरा मुझे सिरीज ओव वाटरफॉल दिखाई दे रहे हैं तो आप भी देखें कैसा दिख रहा है तो फेस है आपके सामने वो नजारा कुछ ऐसा है मुझे दूर से और एक बड़ा सा वाटरफॉल दिख रहा है कोसिस करूँ वहां तक पहुचने का देखते हैं पहुचने के लिए रस रस्ता होगा मैं कि जाना है रस्ता नहीं होगा तो मैं नहीं लगा तो आई यह सब्सक्रीम और आगे वरते हैं दोस्तों अभी जो मैंने व्टाफॉल दिखायाँ जो सिरीज ऑव उटरफॉलब्ल दिखा रहा था मुझा यहां जाने के लिए जो रस्ता है कुछ ऐसा है यह आप देख सकते हैं कैसा रस्ता है इसी रस्ते से मैं उस वाटरफॉल तक पहुंचने की कोशिस कर रहा हूं काफी उपपर आ चुका हूं मैं और ज्यादा दूर नहीं है वहां भी लोग पिकनिक मना रहा हैं ना रहा है अभी मुझे और चड़ा ही करना है गया से यहां से अभी तक मेरे वाटरफॉल नजर नहीं आया है दूर से नजर आ रहा था लेकिन अभी दुर्यांत ही गयरब हो गया है कि इतना मेहनाद करने के बाद हमारा जो डेस्टिनेशन है अगर वहां पर हम पहुंच जाते हैं तो बहुत ही खुशी होती है और बहुत ही सुकुन मिलता है वैस कोई भी काम हो अगर वह काम हमारा फूरा हो जाता है तो बहुत ही जादा मन को सांती होती है तो सबसे पहला वाटरफॉल में उसके पास आ चुका हूँ है पहले जो मैं दो वाटरफॉल दिखाया वो दूसरा और तीसरा था यह जो पहला वाटरफॉल है यह सिर्फ आपको मौंसून के सीजन में दिखा देगा यह नॉर्मल सीजन में आपको दिखाई ही देगा तो आएए और देखिए यह वाटरफॉल तो गाइस स्पेस है आपके सामने बारा बखरा का यह पहला वाटरफॉल जो की यह काफी उपर है एराउंड मैं सायद एक किलो मेटर चल के आचुका हूँ ट्रेकिंग करके उसके बाद मेरे को यह नजारा दिखा है और इसके एक किलो मेटर नीचे जो एक्चुल वाटरफॉल है जहां पे ज्यादा लोग रहते हैं वो दोनों मैं आपको पहले ही दिखा चुका हूँ यह वाटरफॉल सिर्व आपको मौनसुन में ही देखने को मिलेगा और मौनसुन ही बेस सीजन है यहां पे आने के लिए और यह और भी काफी उपर से बह रहा है लेकिन तिलाल मैं और आगे नहीं जाओंगा क्योंकि रोपर के दो बचुके हैं यही से मैं आपिस रिकन जाओंगा तो कैसा लगा वाटरफॉल कमेंट जरूर किजिएगा लाइट स्वेयर जरूर किजिएगा तो फ्रेंट्स मैं अभी में वाटरफॉल के अतास आ चुका हूँ और अभी टाइम हो रहा है धाई अभी हमको यहां से निकलना चाहिए तो मैं आपको केब भी दिखाना चाहूंगा कैसा है जहां पर हमारे फ्रीडॉम खाइटा वीर सुरंद्र साय चिप के बिटी सर्ज के साथ लड़ाई कर रहे थे तो आईए देखते हैं वो केब कैसा है कर दो पेस है आपके सामने वो केब काफी बड़ा केब है यहां पर चोटा सा मंदिर भी बनाया गया है और यह किया भी कुछ इस प्रता है यह जगा में वीर सुरंद्र साय जी जो हमारे फ्रीडम खाटार यहां पर चुट के रहा करते थे और देखिश्टास के अंदर काफी जादा खाब तरह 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 प्रोफ्रेंड्स कैसा लगा आपको वाटरफॉल कमेंट में जरूर बताईएगा और आज यहां पर यह ब्लॉग खतम करते हैं और फिर मिलेंगे नेस्ट ब्लॉग में किसी नई जगह के साथ तब तक के लिए गुडबाए अलवीदा जैस्वी रांग झाल